अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। तो आज की जो वीडियो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि आपको मालूम होगा कि मैंने फ़िज़िक्स का Model Paper जो है वो ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। अगर आपने वो ना देखा हो तो आप चैनल को चेकआउट करके वो देख सकते हो, ठीक है। तो आज का जो वीडियो है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इसमें हम Model Paper जो chemistry का होता है इसमें हम बात करेंगे कि टोटल क्वेश्चंस कितने होते हैं और मार्क्स जो है वो कितने टोटल होते हैं एज़ पर your questions, और इसमें कितने क्वेश्चंस आते हैं हर किसी सेक्शन में और कितने मार्क्स रहते हैं, ठीक है। आज की इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में आप लोगों को मैं सब कुछ समझाने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट आप सभी लोगों से यही है, अभी तक आपने हमारी इस छोटी सी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑन कीजिए, टेलीग्राम भी ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, जाके ज्वाइन कीजिए। अगर डायरेक्टली कांटेक्ट करना चाहते हो तो Instagram की लिंक भी दी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपको ये Model Paper चाहिए तो इसके लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पर डाउनलोड करना है। अगर आपको डाउनलोड करना नहीं आता तो मुझे आप Instagram पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पर मैं आपको सेंड करूँगा ये, ठीक है, ऐसा कोई मसला नहीं है। तो चलो जी, यहाँ पर हम बात करेंगे यहाँ पर Jammu Kashmir State Board of School Education जो 11th क्लास के स्टूडेंट्स है, चाहे समर जोन के आते हैं या फिर जम्मू, जम्मू के या कश्मीर के स्टूडेंट्स, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो टोटल मार्क्स है, यहाँ पर आपके 70 मार्क्स है टोटल, वो टाइम जो रहेगा आपको 3 आवर्स रहेगा। chemistry का पेपर है ये, ठीक है, class 11th का, ठीक है। तो यहाँ पर आ, हम सबसे पहले देखेंगे कि इंस्ट्रक्शंस क्या दिए दिए हुए हैं इसमें। आपको आ, इसमें लिखा है all questions are compulsory, question जो है वो कंपलसरी है, सब सारे क्वेश्चंस, ठीक है। इसमें आपको शायद इंटरनल चॉइस नहीं मिलेगी। तो सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन जो है फ्रॉम 1 टू 5 क्वेश्चन जो वेरी शॉर्ट आंसर आएंगे, इसमें आपको एक एक क्वेश्चन को एक मार्क्स मिलेगा, ईच क्वेश्चन को आपको एक एक मार्क्स मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा नीचे, ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है। तो दूसरा जो यहाँ पर दिया हुआ है दूसरा सेक्शन शॉर्ट आंसर टाइप का, उसमें आपको 6 से 12 क्वेश्चन आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको हर किसी क्वेश्चन में कितने मार्क्स मिलेंगे, दो दो मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम फोर्थ सेक्शन की बात करेंगे जिसमें शॉर्ट आंसर टाइप रहेगा, ठीक है ना, तो शॉर्ट आंसर टाइप रहेगा, उसमें आपको 3 मार्क्स मिलेंगे हर किसी क्वेश्चन को। तो जब 3 मार्क्स हर किसी क्वेश्चन को मिलेंगे तो वो 13 से 24 क्वेश्चन होंगे, ठीक है, इसी के बीच में। तो यहाँ पर 25 से 27 क्वेश्चन जो होंगे, तो यहाँ पर 5 जो आपको हर किसी क्वेश्चन को फाइव फाइव मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो लो चलो जी हम नीचे देखेंगे आराम से। यहाँ पर क्वेश्चंस दिए हुए हैं, आप इसको स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो। यहाँ पर, यहाँ देख सकते हो आप, मैंने लेफ्ट साइड में आप देख सकते हो, तो यहाँ पर आ, हर किसी क्वेश्चन का यहाँ पर एक एक मार्क्स है, ठीक है। मैं आपको हाईलाइट भी करके दिखाऊंगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर एक एक क्वेश्चन को एक एक मार्क्स है, ठीक है। तो ये किसको है क्या नहीं है मैं आपको बताऊंगा। ये very short answer type question है जो मैंने पहले ही बोला था, यहाँ पर वन टू फाइव क्वेश्चन, ठीक है। तो नीचे अगर हम देखेंगे यहाँ पर सेक्शन ए हमको समझ आ गया, तो सेक्शन बी इसी तरीके से आपको यहाँ पर three question three three marks आपको हर किसी क्वेश्चन में मिल जाएंगे। उसके बाद नीचे अगर हम जाएंगे यहाँ पर दो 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 मार्क्स हर किसी क्वेश्चन को आपको मिलेंगे। अगर हम एंड में देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन रहेंगे आपको, इसमें से आपको फाइव मार्क्स क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। आपको इसी में थोड़ा सा प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, अगर यही आपको ठीक हो जाएगा तो आप अच्छे से मार्क्स लाओगे, क्योंकि दो दो तीन तीन मार्क्स आप सभी लोग अच्छे तो करते ही है, लेकिन लॉन्ग आंसर टाइप को थोड़ा सा गलत होता है फिर, इसलिए आप इसको स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो। इसी तरीके से आप ये क्वेश्चन अगर आप पढ़ोगे तो ये भी आ सकते हैं एग्जाम में, तो इसका आप स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो। अगर आपको आ, ये Model Paper चाहिए, मैंने पहले ही बोला कि आप मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पर मैं आपको जवाब दूंगा और सेंड करूंगा ये पीडीएफ। तो यहाँ पर जो ओवरऑल कहने की बात यह है कि ये जो पेपर था ये केमिस्ट्री का पेपर, अगर आपको फर्दर इन्फॉर्मेशन चाहिए, ठीक है ना, तो आप मुझे बोल सकते हो, नीचे कमेंट कर सकते हो अगर आपको वीडियो समझ में नहीं आई। किसी और टॉपिक पर मिलते हैं, तब तक अल्लाह हाफिज़।